प्रक्षेपन अरब सागर में किया गया इसमें पहली बार में ही मिसाइल सीधा निशाना लगाने में काम्याब रही जिसके बाद रक्षमंत्राले की ओर से कहा गया कि पहले ही प्रियास में टार्गेट को हिट करना एक बड़ी उपलब्दी है यह सिर्फ कलवरी के लिए ही नहीं बलकी स्कॉर्पिन क्लास की सम्मरीन के लिए भी बड़ी बात है आपको बता दें कि इसकी रेंज सामने से 12,000 किलो मिटर है वहीं पानी के अंदर से सम्मरीन की एक हजार किलो मिटर से अधिक है अधिक है इस अफ्ताब शियुदसानी कीप वाचिंग एक्सपोस इंडिया